मैला तता सजन ब्रिन्द पपर होरु का बीच आफना मन का कुड़ा भन्नु पाउंदा मलाया आजो खुशी लागे कुछा अम्रा तराई फाट का जन भावना भुजने र याँ हरु संग साच्छतकार हुने यस्त मौका मिले को मा मा आयोजक, प्रवंदक तथा समलगन सबेलाई हार्दिक धन्यवाद दिन चाहांचुगा हाम्रा अन्न को भन्डार भनिने तराई मदेश को यो समथर उपजाओ फाट हामी नेपाली का लागी यो भुमी को और कई ठूलो मुल्य र महत्तो चाहांचुगा पौरवसाली इतियास बोके को उद्दम, इलम, उत्पादन बेवसाय बजार र आर्थिक उत्थान को आधार हाम्रो तराई मदेश को छुट्टई पहिचान, पाउरक र प्रतिस्था चौँगा हामी देखी रहे का छौं, भोगी रहे का छौं, दुईतिन दसक यता आयरा हाम्रो तराई चेत्र, हाम्रो यो उर्बर मदेश भुभाग आज उजाड वंदई गई रहे को छौ। यहां को पोखरी, पानी को श्रोत, ट्यूब वेल, कुवाधार, तथा जल सता कमजोर वंदई, सुखा, खडेरी र मरु भुमी करन तिर गई रहे को छौ। यो गंबीर चिन्ता को कुड़ा हो। मदेश का होनहार उद्दमी युवा जन सकती, दिनों विदेश तिर दगउरी रहे को छौ। उचीत, रोजगारी, सीत, इलम र आउसर दिन न सक्दा, गरवी को बाध्यता को कारन, हामरो जमीन, हामरो स्रोत साधन सबै, सुख दै, हामरो जन सक्ती, पातिली दै गई को छौ। यो दुख को कुड़ा हो, देश बनाउनू, देश बचाउनू, निरंतर आवाज चा, हामी माथी आव्भान पनी चा, मा भन्चू, हामी हामरो पुर्खा को पावरक न भुलूं, हामी यही बसूं, हामरो यही आफनू जन्म भूमी का लागी मरी मेटूं। हामरो विकास, हामरो उत्थान रा हामरो समस्या को निवारन, हामी आफ़े बाट हुने हो, अरुले आयर गडि दिने होईन। तर दुख का साथ भन्नू परच, आजो हामरो देश, हिमाल, पहार रतराई, सबई उजाड बंदई, खोक्रो भाहर, चरम दुर्भाग्य को अवस्ता तिर खसके को छौ। यो अवस्ता को अंत गड नहीं परेको छौ। यसका निम्ती अब सोचने बेला आयो, देश लाई जन जन बरबादी तिर न लई जाँ। टेश का लागी अब सबई ले सोचूं, समिक्षा गरूं। नेपाल को यसतर आमरो प्रकृति, हामरो यतिका प्रकृतिक स्रोत, साधन, हामरो आफनो छेमता, इस सबई कुरा, हामरो आफनो आर्थिक उन्नतीमा लगाँ। आफनो घर उजार पारे र अरुको उन्नतीमा आफनो श्रम पसिना लगाँने अब बेला गयो। आफनो छेमता, आफने घर द्वार, आफने गाँ बस्ती रा आफने बनाँने तिर अब हामी लागने परचा। यसे मा हामरो देश को उन्नती, प्रगती, इज्यत र प्रतिस्टा निर्भर हुन्च। हामी भूगोल र भूब बनाउट मा बाणिने वैना। हामी ज्यत ज्यति धर्म सम्स्कृति मा खंडित हुने वैना। हामी सबई को देश नेपाल, नेपाल मा बसने हामी सबई नेपाली। त्यसेले बिवेद को, बिखंडन को, बिग्रह को र निशेद को राजनिती हामी नगरू। हामी सबई को भलाई यसे माच। आफना आत्मिय अग्रज हरूलाई गुमाये को पीरादायक अवस्तामा नेपाल को राज्यभार ग्रहन गरेर पुग नपुग, साथ बर्ष राष्ट प्रमुक को हैसियातमा मैले आफनु दायत्तो निर्भा गरे। सत्काल अफ्ठ्यारो परिस्तिति मापनी देश को थप बर्बादी नहोस। रहाम्रा प्रजातंत्र का मान्यता राखे र नई मैले काम गरे को हुग। दुयादार अंठाउन्नमा घटे को बिनासकारी घटना जोन हामी रहाम्रा परिवार लाई काहाली लागदो प्रसम्जनपनी मन्नपराउने अवस्तालाई राजनितिक जाल जेल गरी धेरे नेपाली को मनमा प्रम को बादल बनाई नकरात्मर भावना पैलाहे गुथियों। हामी रहाम्रा परिवार लाई खातक प्रहार हो रुपनी गरे का थिये। सत्ते संदै सत्ते हुँच और सत्ते को विजय कईले हुदईन। भाम्र माज प्रत्यक्ष दर्चिय अरू हुदा हुदे अग्यान्ता र छल्ले अजपनी हामी बह किये रहे का छौं। यो अन्या पुर्ण मात्र वैन दुर्भाग्य पुर्ण पनी हो। आफनु पुर्ख्योली राज दर्बार बाट परित्याग गर्दा दुई अजार पुई सठी जेश्ट उननतीस गते आम संचार माध्यम मार्फत महिने भने को थिये। मन नेपाल महि बसी मुलुक को ब्रिहप्तर हीत र सांथी का लागी योगदान पुराउन उचांचु। अनी तेती बेले महिवे भने को थिये। स्वावी मानी आम नेपाली को समग्र हीत होस बन्ने मेरो हार्दिक कामना चौ। हाम्रो राष्ट प्रेम र राष्ट हीत को सदा सयता काइम न रहदा देशमा वीशम परिष्थिती बर्दै जांच। र त्यस्तो बेथिती बाट आम जनतामा आक्रोस उत्पन्न हुंच भन्ने तेती खेर को आकलन हो। बीते का पंदर बर्ष पछी आजत्यो असंतोस चासो चिन्ता आक्रोस सर्वत्र चता चुल्ल चौ। आफनु गरी मा पूर्ण राजपाट बाट बीयुप्त उनुपर्दा मैल ब्यक्त गरे को राष्ट प्रेम, राष्ट्यता, प्रजातांत्रिक प्रति बद्धता, तथा देश र जनताको उत्थान मा क्रियासील हुने भावनालाई मैले आजपने सांधार्विक रूप मां समझी रहे को छू। तेसाई आश्य अनुरूप मैले चीर काल प्रयंत्र सुरक्षित्र होस भनेर आफनु श्रीपेज राष्टलाई सुम्पिये को थिये। आजपनी देश मैं रहेर हामिले देश को गवरव गाथा गाई रहे का छू। अईले पनी देश को सार्वांगिन उन्नती होस दे रेद भाव रहीत ढंगले सबई देश बासी को विकास हुदेई जाऊस भन्ने नही आमरो भावना चो। आपनू मौलिक्ता आपनू अस्तित्तो आपनू पहेचान गुमायर देश लाई विवाजन को खाडल तीर लगेर अनी देश मैं सनातन देखी रही आयको सू मधूर सामाजिक संभाव